किसान कुलदीप सातरोड़, हरियाणा का सबसे बड़ा नाम, फिलहाल आज एक बार फिर हॉस्पिटल में मौजूद है। चौथा ऑपरेशन उसका चल रहा है। याद होगा आपको, किसान आंदोलन के लिए अपनी जान हथेली के ऊपर रखकर दाव पर लगा दी जिस व्यक्ति ने कि किसी भी कीमत के ऊपर हमारा किसान आंदोलन जीतना चाहिए। जब किसान आंदोलन जीता तो उस व्यक्ति को चार से छह दिन तक ये नहीं पता था कि किसान आंदोलन जीत चुका है, मोदी जी ने बात मान ली है, क्योंकि वो व्यक्ति वेंटिलेटर के ऊपर पड़ा अपनी आखिरी सांसें गिन रहा था। आखिरी ही कहेंगे क्योंकि कुदरत का करिश्मा हुआ, भगवान का करिश्मा हुआ, जिसकी वजह से वो व्यक्ति बचा। और आज एक बार फिर आप लोगों की दुआओं की जरूरत है किसान कुलदीप सातरोड़ को, जिसकी अहम भूमिका रही हरियाणा, पंजाब, यूपी, पूरे ऑल ओवर इंडिया, क्या पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड का अगर जिक्र कर लें तो उस कुलदीप भाई का नाम पूरे ऑल ओवर इंडिया के अंदर, अमेरिका तक के अंदर उसका नाम बजा, कनाडा तक, ऑस्ट्रेलिया तक उसका नाम बजा कि उस किसान कुलदीप सातरोड़ को भगवान बख्श दे, उसकी जिंदगानी बख्श दे, क्योंकि वो व्यक्ति इसी हॉस्पिटल के अंदर आप देख पा रहे हैं अपनी सांसों से लड़ाई लड़ रहा था और आज उसका दोबारा फिर चौथा ऑपरेशन चल रहा है। और नो डाउट ये बात तो कहनी पड़ेगी कि खतरा जो है वो जिंदगी के ऊपर मंडरा रहा है। आधा शरीर, आधा हिस्सा काम नहीं करता, ना हाथ काम करता, ना सिर काम करता, ना आंखें काम करती, आधी जुबान नहीं काम करती, पैर नहीं काम करता। पूरी जिंदगी उस व्यक्ति को किसान आंदोलन का, तो अगर मैं बात करूं उसको जिताने के लिए बेड के ऊपर बितानी पड़ेगी कि उसने अपनी जिंदगानी की आहुति किसान आंदोलन के अंदर झोंक दी। लेकिन अगर आपके अंदर इंसानियत है, उस कुलदीप सातरोड़ के लिए एक शेयर आप उसकी जिंदगानी के लिए शेयर कर सकते हैं, अन्यथा कोई खास बात नहीं है, क्योंकि मुर्दे जो होते हैं ना उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। आज हमारे साथ में कोई और नहीं, किसान आंदोलन के सक्रिय नेता कह सकता हूं मैं, रवि आजाद जी मौजूद है, उनसे बातचीत करेंगे। आज हिसार शहर के अंदर कुलदीप सातरोड़ का हालचाल जानने के लिए आए थे, लेकिन वो अभी बातचीत करने के लायक नहीं है, काबिल नहीं है। बातचीत कर लेते हैं। भाई साहब नमस्कार।
जी नमस्कार, आपके सभी दर्शकों को भी हाथ जोड़ करके राम राम।
भाई साहब छोटी सी बात, किसान आंदोलन था एमएसपी को लेकर कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस हमको मिलना चाहिए। हरियाणा रोडवेज की बस के ऊपर लिख दिया जाता है कि किसानों को 11 फसलों के अंदर, 12 फसलों के अंदर एमएसपी दे दी गई है, मिली या नहीं मिली?
ये केवल जो है प्रचार की सरकार है और अगर इनको एमएसपी देनी होती तो फिर इनको एमएसपी का गारंटी कानून बनाने में दिक्कत क्या थी? आज तक ये इस बात का जवाब नहीं दे पाए। देश के प्रधानमंत्री हों, हरियाणा के मुख्यमंत्री हों, तमाम बीजेपी के नेता हों, वो ये बात कहते हैं कि एमएसपी थी, है और रहेगी, तो फिर उनको कागज पे लिख के देने में दिक्कत क्या है? ये केवल और केवल प्रचार करने की, सरकार है। धरातल पर इन्होंने ना कुछ किया ना कुछ करेंगे।
जो रोडवेज के ऊपर लगातार एडवर्टीजमेंट चल रही है कि हमने 11 फसलों का 12 फसलों का एमएसपी दे दिया है, ऑलरेडी दे दिया है, और पूरी की पूरी सौगात सबसे पहले हरियाणा के अंदर हरियाणा सरकार ने दी है और पूरी स्टेट के अंदर कहीं पर नहीं हो, तो वो क्या है?
देखिए, एमएसपी ना मिलने के कारण पूरे भारत के किसानों को करीब करीब आज़ादी से लेकर के अब तक 45 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। दूसरी बात, जो 9 प्रतिशत एमएसपी मिलती है उसमें बड़ा हिस्सा हरियाणा और पंजाब का है। तीन कृषि कानूनों का आंदोलन इन दोनों राज्यों से शुरू हुआ था। लेकिन जो हमारी मांग है कि चाहे वो रबी की फसलें हों, चाहे वो खरीफ की फसलें हों, किसान का प्रत्येक दाना एमएसपी के ऊपर खरीदा जाए, चाहे वो पोल्ट्री का किसान हो, चाहे वो सब्जी का किसान हो, चाहे वो दूध का किसान हो, वो सारे एमएसपी के दायरे में आनी चाहिए। हमारी मांग ये है। आज ये देखिए, आज एक किसान को 100 कुंटल सरसों अगर उसके खेत में है तो ये केवल 25 कुंटल सरसों लेते हैं, उसके बाद पिचहत्तर कुंटल सरसों तो किसान औने पौने दाम में बेच रहा।
मांग तो मांग मांग आपकी अभी भी है।
ये तो तमाम आप हाल मंडियों के देखते हैं, दिखाते हैं। जी।
ये तो हो गया। अगली बात करता हूं मैं किसान आंदोलन के अंदर जो सबसे सक्रिय रहा कुलदीप किसान सातरोड़, जिसके पास में पूरी अंदर तक की इंफॉर्मेशन होती थी कि सीएम साहब ने आज चटनी के साथ में रोटी खाई है या फिर पनीर के साथ में खाई है या फिर कुछ और ही व्यंजन लिए।
जी।
आज वो व्यक्ति बेड के ऊपर पड़ा है और सीधा एक आरोप लगाया जा रहा है। उसने कहा था सरकार की तरफ से आदेश हुए थे, डीसी की तरफ से आदेश हुए थे कि जल्द ही इनके परिवार को मुआवजा राशि तो दी दी जाएगी, उसके साथ साथ में एक बच्चे को नौकरी भी दी जाएगी।
देखिए, कुलदीप भाई का किसान आंदोलन में बहुत बड़ा योगदान है और जो राज्यसभा के एमपी रामचंद्र के लोगों ने जिस तरह से कातिलाना हमला किया और उसके बाद एक व्यक्ति जिंदगी और मौत से जंग लड़ करके हमारे बीच में है, लेकिन वो पूरी जिंदगी काम नहीं कर सकता, वो पूरी जिंदगी कमा के नहीं खा सकता। और जो समझौता उस समय हुआ था, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, समझौता हुआ था कि घर में एक नौकरी दी जाएगी, आज तक नहीं दी गई। पूरा इलाज जो है वो फ्री करवाया जाएगा, जो इलाज के पैसे पहले जमा थे वो वापस किए जाएंगे, वो काम भी आज तक नहीं हुआ। इसके साथ में मुआवजा भी दिया जाएगा, कंपनसेशन मिलेगा। और वो भी पिछले दिनों आपको ध्यान है कि यहाँ प्रदर्शन किया गया, बाकायदा डीसी के साथ मीटिंग हुई और करीब करीब दो महीने लेट जब हमने आंदोलन की धमकी दी कि हम आंदोलन करेंगे, आज फैसला लेंगे, तमाम हरियाणा से सभी साथी यहाँ पहुंचे, तब जाकर के इनका इलाज यहाँ हो रहा और चौथा ऑपरेशन हुआ। लेकिन हम सीधे तौर पे ये कह सकते हैं कि मुआवजा भी कुलदीप के परिवार को दिया जाए, उनके बेटे को नौकरी भी दी जाए, क्योंकि अब इनके घर का जिम्मेदार कौन है, ये एक बड़ा प्रश्न है। जी।
ऐसा है रवि जी, अगर बात करूँ ना मैं तो राजनीति करने के लिए बहुत लोग आ जाते हैं, जिनका नाम, जिसके अंदर नाम रवि जी का भी आ जाता है, बड़े बड़े लोगों का आ जाता है। मैं फिलहाल नाम नहीं लूँगा, लेकिन आप लोग समझ गए होंगे, बिना नाम किए इशारा ही काफ़ी होता है। राजनीति करने के लिए तो सारे आ जाते हैं, लेकिन आज भी कुलदीप कहीं ना कहीं पर जब मेरी बातचीत होती है ना तो सीधा यूँ कहता है कि साहब मैं अकेला महसूस कर रहा हूँ, आखिर मेरे साथ में ऐसा क्यों हो रहा है? जब सरकार ने कह दिया, प्रशासन ने कह दिया, तो मेरा साथ देने वालों ने भी हाँ कर दी, उसके बावजूद मुझे मिल क्यों नहीं पा रहा है? मेरे विश्वास में कमी रह गई, मेरे किसान आंदोलन के अंदर मेरी सक्रियता में कमी रह गई, या फिर मेरे जूत खाने के अंदर कमी रह गई, जिसकी वजह से आज मेरे साथ में ये हाल हो रहा है। इस बात का क्या जवाब देंगे आप?
देखिए, जिन नेताओं को राजनीति करनी थी वो राजनीति में चले गए। हम पहले भी आंदोलनकारी थे, आज भी आंदोलनकारी हैं, आगे भी आंदोलनकारी रहेंगे। और जब से कुलदीप भाई के साथ ये इतनी बड़ी घटना हुई, हम सब लोग मजबूती के साथ, चाहे वो संयुक्त किसान मोर्चा हो, चाहे वो भारतीय किसान यूनियन हो, तमाम किसान संगठन हो, पहले दिन से लेकर के आज तक और भविष्य तक, क्योंकि ये भाई हमारे लिए लड़ा है, इसने जो अपनी, आप ये समझिए कि ये जी करके भी मरा हुआ है, इसका योगदान किसान आंदोलन के लिए है। ये हमारा भाई है, इनके बच्चे हमारे बच्चे हैं, इनका परिवार हमारा परिवार है, इनका घर हमारा घर है। आंदोलन की ज़रूरत पड़ेगी, आंदोलन करेंगे और पूरी, पूरे जीवन भर हमेशा के लिए हम खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहेंगे।
डॉक्टर्स का कैसा स्टाफ मिल, अ, साथ मिल पा रहा है?
नहीं, डॉक्टर्स का बहुत अच्छा कोऑपरेशन है, क्योंकि जिस समय ये कातिलाना हमला हुआ उस समय कोई ये नहीं सोच रहा था कि कुलदीप भाई जो है वो जीवित बच पाएंगे या नहीं बच पाएंगे, लेकिन डॉक्टर जो, जिनको हम भगवान का दर्जा देते हैं, उन्होंने अपनी बहुत अच्छी कोशिशें की, सबने बहुत अच्छी दुआएं की और दुआओं में बड़ी ताकत होती है। और डॉक्टर्स ने भी इस बात को कहा कि इस तरह के, इस तरह की जो घटनाएं होती हैं उनमें रिकवरी के चांसेस बहुत कम होते हैं, लेकिन कुलदीप भाई ने जिस तरह से वो सुधार की तरफ आगे बढ़े, तो मैं ये मान सकता हूं कि डॉक्टर का उनमें बहुत बड़ा रोल है और दुआओं का बहुत बड़ा रोल है। जी।
ये तो बात रही कुलदीप की, उसके साथ साथ में एमएसपी की, किसान आंदोलन की। अब थोड़ा सा अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा, जब तक इलेक्शन है तब तक पेट्रोल का रेट कभी जिंदगी में आपने इतना डाउन आता नहीं देखा होगा। 104 के ऊपर पहुंच चुका था, अब छियानवे पॉइंट सैंतीस पैसे कुछ आकर अटक गया है। लेकिन उसके बावजूद अंतर, अंतर्राष्ट्रीय क्रूड ऑयल इतना तेज हो गया, उसके बावजूद भी आज भी छियानवे पॉइंट सैंतीस पैसे कुछ पेट्रोल अटका हुआ है। ये सुई इसी के ऊपर क्यों अटकी हुई है? सबसे बड़ा सवाल पता है क्या है?
जी।
कहने का मतलब ये है, सरकार कहती है अंतर्राष्ट्रीय बाजार के अंदर क्रूड ऑयल की कीमतें बढ़ जाती है, जिसकी वजह से पेट्रोल की कीमत बढ़ती है। लेकिन अब इलेक्शन है, क्रूड ऑयल का दाम ज़्यादा हो चुका है, उसके बावजूद भी रेट नहीं बढ़ रही, ऐसा क्यों?
देखिए, जब भी लोकसभा के या विधानसभा के चुनाव आते हैं तो जो ये तेल कंपनियां हैं, इन तेल कंपनियों के कैलकुलेटर खराब हो जाते हैं। लेकिन जैसे ही चुनाव जाएंगे, जैसे ही चुनाव का परिणाम आएगा, फिर ये याद दिलाते हैं कि क्रूड ऑयल के रेट बढ़ गए, कच्चे तेल के दाम बढ़ गए। और लंबे समय से ये मांग है कि डीजल और पेट्रोल के रेट कम होने चाहिए। आपको ध्यान होगा, देश के प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी इसको एक एजेंडा बना के काम कर रही थी कि अगर हम सत्ता में आए तो डीजल पैंतालीस रुपए लीटर मिलेगा, पेट्रोल पचास रुपए लीटर मिलेगा। लेकिन इन्होंने तो पिछली सरकारों के भी रिकॉर्ड तोड़ दिए। और ये बात मैं आपको जानकारी, आपके माध्यम से सबको जानकारी देना चाहता हूं कि जो हम एक लीटर के दाम देते हैं, अब अगर किसान की बात करें उसको सबसे ज्यादा डीजल की जरूरत है। एक आम आदमी जो मोटरसाइकिल पे सफर करता है, अपनी रोजमर्रा का जीवन चलाता है, ये कहते थे हम आपको हवाई चप्पल वालों को हवाई जहाज में बैठाएंगे, इन्होंने तो साइकिल भी नहीं छोड़ी। इनमें आधे जो दाम है एक लीटर की जो कीमत वसूली जाती है, उसमें आधे दाम तो केवल और केवल टैक्स में चले जाते हैं। पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो मोदी सरकार को जवाब देना चाहिए कि पाकिस्तान में भी पेट्रोल और डीजल भारत से सस्ता है, बांग्लादेश में भी पेट्रोल और डीजल भारत से सस्ता है, चाहे वो श्रीलंका की बात करें तो इसके ऊपर बिल्कुल आंदोलन की जरूरत पड़ेगी। जी।